हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे लुपिन की। लुपिन जो कि ऊपर के लेवल से काफ़ी अच्छा प्रेशर फील कर रहा है तो नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो मंथली चार्ट पे पहले हम रिव्यू करेंगे लॉन्ग टर्म का क्या इंपैक्ट है, किस टाइप की ट्रेंड लाइन्स हैं लॉन्ग टर्म पे इसकी, फिर शॉर्ट टर्म पे डिस्कस करेंगे कि कहाँ पर ये सपोर्ट ले सकता है, कहाँ पर ये रजिस्टेंस फेस कर रहा है, तो स्ट्रेंथ कैसी है चार्ट के अंदर। तो पहले मंथली चार्ट को ही देखते हैं। तो मंथली चार्ट पर देखिए थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स वन की स्ट्रेंथ है, यानी वीक स्ट्रक्चर को ये शो कर रहा है। तो आप देखिए यहाँ पर एक सिक्सटी के ऊपर इसने आर एस आई क्रॉस की थी टू थाउजेंड नाइन में ऑलमोस्ट, वहाँ से देखिए स्टॉक काफ़ी ऊपर जाता हुआ नजर आया। तो यहाँ पर एक अच्छा खासा मल्टीबैगर स्टॉक जब बना था, उसके बाद देखिए जो है सिक्सटी की आर एस आई यहाँ पर इसने क्रॉस करने की ट्राई की थी। इसके बाद तो वहाँ पर भी देखिए अच्छा खासा जंप था, बट अब स्ट्रेंथ जो है काफ़ी ज़्यादा वीक होती हुई इसकी नज़र आ रही है। अगर हम देखें ईयरली चार्ट के ऊपर तो यहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट है, उससे पहले ये वाला सपोर्ट लेवल बनता है। ये दो सपोर्ट्स हैं और इन लेवल्स, इन दोनों ही लाइन्स के बीच में स्टॉक ने पहले भी काम किया। आप देखिए यहाँ पर सपोर्ट लिया था, यहाँ रजिस्टेंस लिया था, जैसे ही ब्रेकआउट किया था उसके बाद स्टॉक ऊपर गया था। बीच में काफ़ी अप डाउन थे क्योंकि ये मंथली चार्ट है, इसलिए आपको नॉइसेज काफ़ी इसके अंदर कम दिखाई देंगी। इन दोनों ही लाइन्स को अगर आगे एक्सटेंड करें तो इस टाइप से आपको दिखाई दे रही हैं। यहाँ पर स्टॉक जो है पहले भी एक बार जो है सपोर्ट ले चुका है, ऊपर के लेवल से नीचे आया था, उसके बाद यहाँ से बाउंस बैक किया और अगेन जो है उसी लेवल के आसपास आता हुआ नजर आ रहा है। ऊपर के लेवल पे देखें, अगर हम सपोर्ट की तो बात कर लिया, अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो इस लेवल के ऊपर जो है रेजिस्टेंस पहले भी इसने लिया था। अगेन स्टॉक जो है यहाँ से जो इसका बेस बना था, सपोर्ट लिया था, उसके बाद ऊपर गया तो इस लेवल के ऊपर ही इसने फिर से रेजिस्टेंस फेस किया। तो एक डिसेंडिंग ट्रायंगल की अगर लॉन्ग टर्म के ऊपर देखें, मंथली चार्ट पे देखें तो एक शेप बनती हुई नजर आ रही है क्लियर। अगर यहाँ से स्टॉक बाउंस करता भी है इस लेवल को टच करने के बाद तो जो इसका हाई होंगे वो पहले से कम होंगे। आप देखिए पहले जो हाई बना था काफ़ी ऊपर के हाई थे इसके, और उसके बाद देखिए हाई नीचे बनते हुए नजर आए। पहला हाई देखिए ऑलमोस्ट यहाँ पर बना था और उसके बाद देखिए हाई जो नीचे आने के बाद बना है यहाँ पर बना है, और अब स्टॉक अगर ऊपर भी जाता है तो यहाँ तक जाता हुआ नजर आएगा। तो नीचे के बेस कैसा है उसको हम और देखते हैं थोड़ा सा टाइम फ्रेम को कम करके। तो यहाँ पर देखिए टाइम फ्रेम को हम कम किया तो इस टाइप का चार्ट पैटर्न आपको नजर आ रहा है। और यहाँ पर देखिए वो जो रजिस्टेंस हमने देखा था वो लाइन तो इस टाइप से है ही है, बट शॉर्ट टर्म में इसकी जो रजिस्टेंस लाइन है अब देखिए इस टाइप से दिखाई दे रही है कि स्टॉक जो है ऊपर जाता हुआ नजर नहीं आ रहा, बार बार वीकली चार्ट पे यहाँ पर जो है फेस कर रहा है रजिस्टेंस। तो यहाँ पर एक रजिस्टेंस लेवल बना हुआ है। अगर हम बात करें इसके सपोर्ट लेवल की तो आपको इस टाइप से दिखाई देगा, यानी 640 के आसपास स्टॉक इस टाइम काम कर रहा है। 620 का इसके पास एक सपोर्ट लेवल बना हुआ है यहाँ पर, जो आज इसने टच भी किया है। तो ये जो सपोर्ट लेवल है 610 और 620 के बीच में, अगर ये जो सपोर्ट लेवल ब्रेक होता है तो स्टॉक इस लेवल तक आता हुआ नजर आएगा, जो कि बनते हैं पाँच सौ सत्तर रुपये के आसपास के। अगर वीकली चार्ट पर देखें तो ट्वेंटी की आर एस आई है, यहाँ पर स्ट्रेंथ और भी ज़्यादा कम है, यानी मिड टर्म में भी स्टॉक के ऊपर स्ट्रेंथ बनती नजर नहीं आ रही है। तो क्लियरली आप देख सकते हैं आपको जो भी पैसा लगाना है, जब ये अप ट्रेंड स्टार्ट करे, यहाँ से स्टॉक ब्रेक करके ऊपर की तरफ जाए, तभी आपको इसके अंदर पैसा लगाना चाहिए। 620 का लेवल इसने आज टच किया है, जो कि इसकी जो नीचे की लाइन बनती है ऑलमोस्ट। आप देखिए यहाँ पर स्टॉक ने अपना बेस बना लिया है 620 के आसपास। अगर 620 को ये ब्रेक करके नीचे आता है तो इस लाइन के आसपास बिल्कुल आएगा, जो कि बनते हैं 570 के आसपास के लेवल।
इसके बाद देखिए अगर छोटा टाइम फ्रेम और देखें तो इस टाइप से आपको पूरा का पूरा टाइम फ्रेम दिखाई देगा। और इसके अंदर स्टॉक आप डेली पैटर्न पे भी देखेंगे, यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, यहाँ पर एक मजबूत सपोर्ट है मल्टी ईयर्स का। तो यहाँ पर 620 के ऊपर पहले सबसे पहले ध्यान रख के चलिए, जो आज इसने लो बनाया है, अगर इसको ब्रेक करता है तो 570 तक भी स्टॉक जो है फिसलता हुआ नजर आ सकता है। डाउन ट्रेंड में है टोटली स्टॉक। और अगर डेली चार्ट पे भी देखें तो 24 के आसपास की आरएसआई है, कहीं पर भी ये स्ट्रेंथ नज़र नहीं आ रही है। अगर बात करें टू आवर्स के टाइम फ्रेम पर तो आप देखेंगे इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है पहले 694 को ब्रेक करना जरूरी है, क्योंकि आज काफ़ी गैप डाउन ये हुआ है। तो 694 के ऊपर की क्लोजिंग जब आएगी तभी इसके अंदर कोई सेंटीमेंट पॉजिटिव होता हुआ नजर आएगा इस लेवल के ऊपर। और नीचे का लेवल जैसे मैंने बताया 620 के अगर नीचे फिसलता है तो स्टॉक 570 तक भी जाता हुआ नजर आ सकता है, जो कि यहाँ के लेवल है। अगर आप इसमें ट्रेडिंग कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस लगा के रखिए, क्योंकि डाउन ट्रेंड में है स्टॉक, तो डाउन ट्रेंड में स्टॉप हमेशा स्टॉप लॉस के साथ ही आपको चलना चाहिए। आप देखिए टू आवर्स के टाइम फ्रेम पर भी इस टाइप का चार्ट पैटर्न बन रहा है, इसके नीचे ही है। जब इसको ब्रेकआउट करे तब आपको इसके अंदर प्ले आउट करना चाहिए विद स्टॉप लॉस इस लाइन के ऊपर। और अगर ये इसके नीचे ही बना रहता है तो आपको कोई भी पोजीशन इसके अंदर नहीं लेनी है। शॉर्ट की पोजीशन अगर आप लेते हो तो बिल्कुल आपको स्टॉप लॉस लगा के ही इसके अंदर काम करना है। अदरवाइज आप जो ब्रेकआउट का है, अगर एक मोमेंटम प्ले करना चाहते हो तो इसका जब ब्रेकआउट करे उसके बाद ही आपको इसके अंदर पोजीशन लेनी है। थैंक यू, धन्यवाद।